नमस्कार, Apurva's Kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ एक और winter special recipe share करने वाली हूँ। आज हम gondk laddu बनाएंगे। इसे आप एक बार बनाकर काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकती हैं। सर्दियों के टाइम में इसे बहुत घरों में बनाकर खाया जाता है। इसके काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। इसे आप एक बार ट्राई ज़रूर करें। ये खाने में इतना टेस्टी होता है कि बच्चे हो या बड़े, हर किसी को ये बहुत पसंद आएगा। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई मीडियम फ्लेम में गैस के ऊपर चढ़ा दिया है और अब हम जब कढ़ाई गर्म हो जाए तब हम इसमें दो चम्मच घी डाल देंगे। फ्लेम को लो करके इसमें गोंद डाल दें और इसे लो फ्लेम में ही फ्राई करें जब तक कि गोंद बिल्कुल अच्छे से फूल ना जाए। हाई फ्लेम में या मीडियम फ्लेम में इसे फ्राई ना करें। लो फ्लेम में फ्राई करने से ये अच्छे से फ्राई होगा। आप देख सकती हैं गोंद बिल्कुल अच्छे से फूल गया है और ये फ्राई भी हो गया है। लाइट ब्राउन कलर का हो जाए तब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे। हाथ में लेकर इस तरीके से इसे क्रश करने से ये बिल्कुल आराम से टूट जा रहा है, मतलब ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम फिर से कढ़ाई में दो चम्मच घी डाल देंगे और अब घी में हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। बादाम, पिस्ता, काजू और साथ ही थोड़ा सा चारमगज डाल दिया है। इन सारे नट्स को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इनका रंग हल्का बदल ना जाए। अब देख सकती हैं कि सारे ड्राई फ्रूट्स अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, तो अब हम इन्हें कढ़ाई से निकाल लेंगे। कढ़ाई से सारे ड्राई फ्रूट्स को निकाल लेने के बाद उसी घी में हम डेसिकेटेड कोकोनट डाल देंगे। यहाँ मैंने डेसिकेटेड कोकोनट यूज़ किया है, आप चाहें तो सूखे नारियल को ग्राइंड करके भी डाल सकती हैं। नारियल का रंग हल्का बदल जाए तब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में हाफ चम्मच घी डाल दें और अब इसमें चिरौंजी डालकर थोड़ी देर तक फ्राई करना है जब तक कि इसका रंग हल्का बदल ना जाए और इससे भीनी भीनी सी खुशबू ना आने लगे। चिरौंजी को कढ़ाई से निकाल लेने के बाद फिर से हम इसमें हाफ चम्मच घी डाल देंगे और अब इसमें बड़े कप से एक कप मखाना डालकर इसे फ्राई करें जब तक कि मखाना बिल्कुल क्रंची ना हो जाए। जब तक लो फ्लेम में मखाना फ्राई हो रहा है तब तक हम जो गोंद हमने फ्राई करके रखा है इसे क्रश कर लेंगे। ग्राइंडिंग जार में डालकर इसे ग्राइंड ना करें, नहीं तो ये बिल्कुल फाइन पाउडर बन जाएगा। किसी भी बर्तन के निचली भाग से हम इस तरीके से इसे प्रेस करेंगे तो इसका चूरा तैयार हो जाएगा। हमें बस क्रश करना है, पाउडर नहीं बनाना है।
आप देख सकती हैं मखाना भी बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया है तो इसे कढ़ाई से निकाल लें और अब हम कढ़ाई में बड़े चम्मच से एक चम्मच घी डाल देंगे। घी मेल्ट होना शुरू हो जाए तब हम इसमें डेढ़ कप आटा डाल देंगे। आप चाहें तो आटा के साथ बेसन भी डाल सकती हैं, मैंने सिर्फ आटा यूज़ किया है। आटा डाल देने के बाद इसे हम फ्राई करेंगे जब तक कि आटा का रंग बिल्कुल बदल कर ब्राउन ना हो जाए। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे। हाफ डन होने के बाद मैंने फिर से इसमें हाफ चम्मच घी डाल दिया था। जितना ड्राई फ्रूट्स हमने फ्राई करके रखा था उसे मैंने क्रश कर लिया है। इस तरीके से इसे क्रश कर लेने के बाद रख लें, फाइन पाउडर नहीं बनाना है। इधर आप देख सकती हैं आटा भी बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे और कढ़ाई में डेढ़ चम्मच घी डाल दें और अब हम इसमें आधा किलो गुड़ डाल देंगे। गुड़ डाल देने के बाद इसे एक बार आप स्टर कर लें। हल्के हाथों से इसे एक बार चला लेने के बाद अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी मैंने बड़े कप से हाफ कप यूज़ किया है। आप चाहें तो गुड़ के साथ चीनी भी ले सकती हैं। गुड़ को आप हाफ कर दें और चीनी पाउडर यूज़ करें। मीडियम टू लो फ्लेम में हम इसे कुक करेंगे। पानी डाल देने के बाद लो फ्लेम में ही गुड़ को मेल्ट होने के लिए रख देंगे। जब तक गुड़ मेल्ट हो रहा है तब तक हम मखाना को क्रश करके रख लेंगे। आप देख सकते हैं गुड़ मेल्ट होना शुरू हो गया है, तो इसे एक बार अच्छे से चला लें और अब हम गैस ऑफ कर देंगे। चार छोटी इलायचियों को कूट कर इसमें अब हम डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। इलायची पाउडर के साथ ही मैंने थोड़ा सा सौंठ पाउडर भी ऐड किया है। जो गुड़ मैंने यूज़ किया है वो ऑर्गेनिक गुड़ है, उसमें ऑलरेडी सौंठ पाउडर दिया हुआ है, तो इसीलिए मैंने सौंठ पाउडर का ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। आप अगर सौंठ पाउडर लें तो उसमें छोटे चम्मच से एक चम्मच सौंठ पाउडर का यूज़ करें। अब हम इसमें जो ड्राई फ्रूट्स और आटा था उसे डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स और आटा को एक बार मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें गोंद डाल देंगे। अब इसमें रोज़ पेटल और किशमिश डाल देना है। इन सारी चीज़ों को डाल देने के बाद अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हल्का सा गर्म रहे, जितना आपका हाथ सह सके उतना गर्म रहे तभी इसे मिक्स कर लेना है। बिल्कुल ठंडा हो जाने के बाद ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा। इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला लेने के बाद जो मखाना का पाउडर था या मखाना जो हमने क्रश करके रखा था उसे भी डाल देंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लें और अब हम इससे लड्डू बना लेंगे। लड्डू बनाने के लिए जितने ड्राई फ्रूट्स और गोंद मैंने यूज़ किया है ये सारी चीज़ें मैंने 100 ग्राम में लिया है। गुड़ आधा किलो है, और घी जो मैंने यूज़ किया है, घी इसमें आधा किलो ही यूज़ हुआ है। छोटा छोटा पोर्शन हम इस तरीके से निकाल कर अपने हाथ में इसे प्रेस करते हुए लड्डू का शेप दे देंगे। गोंद का लड्डू रेडी है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। बसंत पंचमी और कुछ ही दिनों में है। आप उस वक्त भी gondk laddu बना सकती हैं। आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप मुझे यूट्यूब में देख रही हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो कर लें। Thank you, thanks for watching.